हेलो एवरीवन आप सभी का स्वागत है मेरी चैनल पर फ्रेंड्स मैं आपको इस वीडियो में इविंग क्रिश्टन कॉलेज की काउंसलिंग प्रोसेस स्टेप वन से लेके लास्ट टेप तक स्टेप वाइस अच्छे से बताऊंगा और एड्मिशन उसके सुरू होने वाले ह है कल से आपकी काउंसलिंग शुरू होगी तो सारे डीटेल मैं आपको स्टेप वाइस पहले बता दूंगा फिर इसके बाद जो उनका ओफिसियल नोटिफिकेशन है उसमें जैसे स्टेप लिखा है वो भी समझाओंगा कि कैसे आपका प्रोसीडर आपका प्रोसीड होगा इस सारी चीज़े मैं आपको डीटेल में बताऊंगा तो चलिए पहले इस वीडियो को मैं सुरू करता हूं तो देखिए सबसे पहला स्टेप वन ऑनलाइन रिजिस्टिशन होगा जो कि आपको कल से होगा इस ऑनलाइन रिजिस्टिशन में क्या कुरना होगा आपको ऑप सब्जच अब्येस में और यह करना है ऊगला होता है डॉकमेंट-वे क्याति स्टेप 4 कि यह document verification आपका ECC के hall में होगा वहाँ पर आपको और campus में जाना होगा वहाँ पर आपका document verification होगा ठीक ऑफिस का step 5 आपका final admission होगा वहाँ पर आपको subject student have to choose their subject from the drop down menu and submit मैंने कहाना पहले आपको online जाके अपने combination को choice को fill up करना होगा फिर उसका lock करना होगा the choice will be then locked only when the student has uploaded his 12th past marks or relevant document as given above आपको तुरंथ अपनी scan copy का document वहाँ पर आपको upload कर देना होगा उसके बाद ही आप अपना पहला step आपको upload करना हो उसके बाद अपना subject filling करोगे देखिए फिर यहाँ पर एक और ची लिखा है the required fee is to deposited on the same day by 4 pm उसी दिन counseling के दिन ही आपको साम को बताया ना fee payment pay करने होगी यह इनका personal rule है students are advised that the choice of subject as well as the payment of fee must be made within the given time frame use of high speed network is therefore desirable आपको तुरंथ फीपेमेंट करके अगर फीपेमेंट नहीं करते हो तो आगे आपकी proceeding नहीं बढ़ेगी आपको अगला call जो आपके आपस में document verification के लिए बुलाना जाना जाना चाहिए वह आपको नहीं बुलाया जाएगा क्योंकि आप जब सब कुछ कर दोगे वहाँ पर online सारी process को कर लोगे आपको एक एक फॉर्म एक पेज मिलके आएगा जिसमें आपका आपका कांसलिंग लेटर मान दीजिए आप फिर एडविशन कार्ड मान लीजिए आप कुछ भी मान लीजिए लेकिन एक पीज निकल गाएगा वह जरूरी है आपको मिलना वह तहीं मिलेगा जाएग आप अरिजिनल पाक पासिंग मार्क सी टालनी है 12th की 10th की भी लेके आपको जानी है और अगर आपको कुछ क्रिश्चन होने का चाहिए तो चर्च से स्पॉंसर सर्टिफिकेट आपको ले जानी है ठीक अब देखें यहाँ पर सारी चीजिए ते वेरिफिकेशन आफ और वहां आपको ले जानी है ठीक तो अब देखें यहाँ पर देखें 28 जुलाई से लेके एक जुलाई के बीच में एक से 700 होगी और पांच जुलाई के ऑनवर्ड जो सीट खाली रह जाएगी एक से लेके 700 के बीच में उनको बाद में बुलाय जाएगा तो यह हर साल होता है क्योंकि इसके बीच में बच्चे इलहाबद उन्युश्टी में भरे होते हैं उनको वहां में केमेन कैंपस मिलता है तो यहां यहां नहीं मिलता तो यहां लेते हैं तो एक से लेके 700 वीडियो सीट खाली होगी उसके लिए पांच के बाद आपका सारे पूरी होगी तो आयूप आपको यह पूरा वीडियो समझ में आया होगा सारी काउंसलु परासिमने अच्छे समझाया होगी अगर आपको कोई और प्राब्लम हे नाई समझ में आ रहे हैं तो आप कमेंट करिए इसके अलाव अगर आपको कोई चीज मुझे लगता है कि ये प्रोसेस में सारी डीटिल में आपको दे पाऊं तो आप बेल आइकन क्लिक कर लेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा वीडियो का तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आयोगी फ्रेंट प्लीस वीडियो को लाइक कर जीजे एंड थैंक्स पर वाचिंग कर दो एंवरी बन